प्रिये चात्रों प्रस्तुत पाठ के तीसरे भाग में लेखत बताना चाहते हैं कि कोई भी काम छोटा या बड़ा धीन होता है बहुत से लोग इस गलत वहमे में मुबतला रहते हैं कि उची पोजिशन पे जो काम करने वाले लोग होते हैं और उनके साथ जो नीचे पोजिशन पे काम करने वाले लोग होते हैं वो उन्हें बड़ी दुस्ती से हिंता से देखते हैं इनसान को चाहिए कि इनसान के नाम से नहीं बनकि उसके काम से उसको जाना चाहिए पैचानना चाहिए हमारे रास्ट पिता महत्मा गामी को ले लीजिए वो अपना सारा काम स्वहम खुद करते थे और दूसरों को भी काम करने के लिए प्रेरीब किया करते थे जैसे सफाई करना, कपले धुना, बर्तान धुना, सड़के साप करना, बाल काटना ऐसे अने काम जो लोग करते हैं वो काम हरेत को करना चाहिए और ऐसे काम करने वाले को हींता से नहीं देखना चाहिए बलकि उसका अपने समाज में एक भिन अंग है उसको एक समानता देने चाहिए इस पार्ट का सबसे बहत्री नुद्देश यही था कि कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता तो छातों याद रखे भुश्य भी आपको बहुत काम आने वाली चीज़ है तब तक के लिए आज़ें